नमस्कार साथियों, आप सभी का हमारे चैनल में स्वागत है। आज की जो वीडियो होने वाली दोस्तों अपनी Rajasthan gk से संबंधित होने वाली है। तो Rajasthan gk में दोस्तों अब तक अपन मतलब कि कितने टॉपिकों के बारे में चर्चा कर चुके हैं दोस्तों, अब तक अपन कृषि तक अपन चर्चा कर चुके हैं। आज का टॉपिक होने वाला दोस्तों पशु संपदा से संबंधित होने वाला है। तो इनमें दोस्तों जितने भी परीक्षा के अंदर जो क्वेश्चन पूछे गए उन क्वेश्चन के बारे में अपन चर्चा कर रहे हैं। तो देखते हैं कि आज का सबसे पहला क्वेश्चन कौन सा है दोस्तों। तो दोस्तों आज का जो सबसे पहला क्वेश्चन है अपना, पशु गणना 2019 के अनुसार निम्नलिखित में से किसकी संख्या सबसे अधिक है? तो दोस्तों मतलब कि जो 2019 के अनुसार मतलब कि किसकी संख्या सबसे अधिक है, तो अपने 2019 में दोस्तों 20वीं पशु गणना हुई, जिसके अंतर्गत सबसे अधिक जो जनसंख्या है ये बकरी की है, ठीक है। बकरी की जो जनसंख्या है वो कितनी है दोस्तों, बीस पॉइंट चौरासी मिलियन है, ठीक है, बीस पॉइंट चौरासी मिलियन है, जो कि सबसे ज़्यादा राजस्थान के अंतर्गत दोस्तों ये बकरी है, ठीक है, जो कि दोस्तों कितनी है, छत्तीस पॉइंट उनसत्तर प्रतिशत है। अगला क्वेश्चन देखिए, पशु गणना 2019 के अनुसार राजस्थान में पशु की कुल संख्या कितनी है? तो दोस्तों राजस्थान में 2019 के अनुसार दो जो पशु गणना की गई है, 20वीं पशु गणना की गई 2019 के अंतर्गत, तो यहाँ पे दोस्तों जो मतलब टोटल पशु की संख्या कितनी है, तो यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, छप्पन पॉइंट आठ मिलियन, ठीक है, छप्पन पॉइंट आठ मिलियन है दोस्तों, जिसमें से मतलब कि बीस पॉइंट चौबीस मिलियन तो अपने बकरी की है, ठीक है, जो कि छत्तीस प्रतिशत रखती है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस जिले में राजस्थान की एक्स एक्स वी मतलब कि पशु गणना 2017 के अनुसार सर्वाधिक पशुधन है दोस्तों? तो सर्वाधिक जो पशुधन है दोस्तों इसके अंतर्गत मतलब कि किसमें सबसे ज़्यादा सर्वाधिक पशु गणना सर्वाधिक पशुधन है दोस्तों, तो यहाँ पे अपना राइट आंसर हो जाएगा बाड़मेर के अंतर्गत, ठीक है, 2017 के अनुसार। अगला क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में 19वीं पशु गणना किस वर्ष में की गई है दोस्तों? तो किस वर्ष में की गई है दोस्तों? तो 19वीं जो पशु गणना की गई है दोस्तों ये कब की गई है? तो यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा, सी ऑप्शन, यानी कि 2012 के अंतर्गत की गई है, ठीक है। 19वीं पशु गणना कब की गई दोस्तों? 2012 के अंतर्गत की है। और मतलब कि जो 20वीं पशु गणना की गई दोस्तों 2019 में की गई है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, पशु गणना 2012 के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा पशु राजस्थान में सर्वाधिक पाया जाता है, पाला जाता है? तो दोस्तों जो पशु गणना 2012 के अनुसार है, इसके अनुसार मतलब कि सबसे ज़्यादा जो पशु पाला जाता है वो कौन सा है? तो यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, बकरी है, ठीक है। 2012 के अनुसार जनसंख्या कितनी है दोस्तों? तो 2012 के अनुसार मतलब कि सबसे ज़्यादा जनसंख्या है वो बकरी की है, ठीक है। वो भी कितनी है दोस्तों, बीस पॉइंट चौरासी मिलियन है, ठीक है, जो कि छत्तीस प्रतिशत लगभग हिस्सा रखती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, उन्नीसवीं पशु गणना के अनुसार राजस्थान में भेड़ों की संख्या 2007 से 2012 के मध्य कम हुई। तो दोस्तों मतलब कि जो उन्नीसवीं पशु गणना है इन उसके अनुसार जो राजस्थान में भेड़ों की संख्या में वर्ष 2007 से 2012 के मध्य कमी हुई, तो वो कमी कितनी है दोस्तों? तो यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो यहाँ पे दोस्तों अट्ठारह पॉइंट छियासी प्रतिशत, ठीक है। तो 2007 से 2012 के मध्य जो कमी हुई है अठारह पॉइंट छियासी प्रतिशत की कमी हुई है, ठीक है। तो अपने जो राजस्थान के अंतर्गत जो मतलब कि जो भेड़ों की संख्या है वो कितनी है? तो भेड़ों की संख्या है सात पॉइंट नौ मिलियन है, ठीक है, जो कि लगभग कितना प्रतिशत रखती है दोस्तों? तेरह प्रतिशत के समथिंग ये मतलब कि राजस्थान में भेड़ों की संख्या हिस्सा रखती है अपने टोटल पशुधन का, ठीक है, जिसमें से मतलब कि कितना मिलियन है? सात पॉइंट नौ मिलियन है, ठीक है। सबसे ज़्यादा जो भेड़ें पाई जाती है बाड़मेर के अंतर्गत है और सबसे कम है जो कि बांसवाड़ा के अंतर्गत पाई जाती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, पशु गणना 2019 के अनुसार राजस्थान में सर्वाधिक भैंसे की संख्या वाला जिला कौन सा है? तो 2019 के अनुसार दोस्तों सर्वाधिक जो भैंसें पाई जाती है वो भैंसें कौन से जिले में पाई जाती है दोस्तों? तो यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा? जयपुर जिले के अंतर्गत, ठीक है। जयपुर जिले के अंतर्गत सबसे ज़्यादा भैंसें पाई जाती है। भैंसों की टोटल जनसंख्या मतलब कि कितनी है दोस्तों? तो यहाँ पे एक सौ सैंतीस लाख है, ठीक है। एक सौ सैंतीस लाख का मतलब क्या है तेरह पॉइंट सात मिलियन, ठीक है, तेरह पॉइंट सात मिलियन हो जाएगा एक सौ एक सौ सैंतीस लाख का, ठीक है। और सबसे ज़्यादा जो भैंसें पाई जाती है जयपुर के अंतर्गत है और न्यूनतम जो भैंसें पाई जाती है दोस्तों जैसलमेर के अंतर्गत है, ठीक है। और भैंसों के आधार पर जो अपना राजस्थान का स्थान है वो कौन सा हो जाएगा? तो देश में भैंसों के आधार पर दोस्तों दूसरा स्थान है, ठीक है, भैंसों के आधार पर है। अगला क्वेश्चन है, वर्ष 2012 की पशु गणना के मतलब कि अनुसार कुल पशु संख्या कितनी है? तो दोस्तों मतलब कि 2012 के अनुसार जो पशु जनसंख्या है वो कितनी है? तो यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा? छप्पन पाँच मतलब कि पाँच पाँच सौ सतहत्तर लाख है, ठीक है, पाँच सौ सतहत्तर लाख यानी कि छप्पन पॉइंट सॉरी पचपन छप्पन सत्तावन पॉइंट सात लाख है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, न्यूनतम पशु गणना के अनुसार भारत के सभी राज्यों में बकरी की आबादी में राजस्थान का स्थान है। तो बकरी की जो आबादी है इसमें राजस्थान का कौन सा स्थान है दोस्तों? बकरी की आबादी में दोस्तों राजस्थान का पहला स्थान है, ठीक है, जो कि बीस पॉइंट चौरासी मिलियन हिस्सा रखती है दोस्तों, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, पशु गणना 2019 के अनुसार राजस्थान में सब राजस्थान में देश का कुल पशुधन का कितना भाग है दोस्तों? तो राजस्थान में जो पशु गणना है दोस्तों उसके अनुसार अपने देश का जो टोटल पशुधन है उसका राजस्थान में कितना प्रतिशत है दोस्तों? तो राजस्थान में टोटल जो प्रतिशत है वो कितना हो जाएगा? दस पॉइंट साठ प्रतिशत, ठीक है, दस पॉइंट साठ प्रतिशत दोस्तों अपने राजस्थान भारत के अंतर्गत पशु संपदा के अंतर्गत हिस्सा रखता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित पशु उत्पादों में से कौन सा एक राजस्थान का मुख्य पशु उत्पाद है? तो दोस्तों मतलब कि पशु उत्पाद के अंतर्गत सबसे ज़्यादा जो उत्पाद किया जाता है तो मीट, मांस का टुकड़ा या फिर दोस्तों दूध, चमड़ा, अंडा। तो यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा? दूध सबसे ज़्यादा उत्पादित किया जाता है राजस्थान के अंतर्गत, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, सूची फर्स्ट और सूची सेकंड को सम्मिलित करना है दोस्तों और सही उत्तर का चयन करना है। तो दोस्तों जो भेड़ है, ये भेड़ में दोस्तों कौन सी नस्ल हो जाएगी भेड़ की? तो यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा? सबसे पहले अपन देखते हैं तो जो गौवंश है दोस्तों वो कांकरेज हो जाएगी, ठीक है। और बकरी की बात करें तो बकरी कौन सी हो जाएगी? सिरोही की हो जाएगी। और भैंस की बात करें दोस्तों मुर्रा हो जाएगी। इसके बाद दोस्तों भेड़ कौन सी हो जाएगी? मगरा हो जाएगी। तो पहले के अंतर्गत दोस्तों कौन सा हो जाएगा? पहले के अंतर्गत दूसरा है अपना, और दूसरे के अंतर्गत दोस्तों कौन सा? चौथा है। इसके बाद दोस्तों तीसरे के अंतर्गत तीसरा है, और बकरी के अंतर्गत कौन सा हो जाएगा? पहला हो जाएगा। दो चार तीन एक, दो चार तीन एक, दो चार तीन एक किसके अंतर्गत दिख रहा है दोस्तों? दो चार तीन एक, दो चार सॉरी दो चार पहले बी बी के अंतर्गत सही है, ठीक है। दो चार तीन एक, ठीक है, दो चार तीन एक बी ऑप्शन में सही है। अगला क्वेश्चन देखिए, श्वेत क्रांति संबंधित है। तो श्वेत क्रांति जो संबंध है दोस्तों, श्वेत क्रांति का संबंध किससे है? दूध उत्पादन से, ठीक है। श्वेत क्रांति का संबंध है दुग्ध उत्पादन से। तो दोस्तों मतलब कि जो श्वेत क्रांति है दोस्तों, इससे संबंधित एक फ्लड ऑपरेशन चलाया गया है, ठीक है। फ्लड ऑपरेशन है जो कि मतलब दूध क्रांति से है, जिसको मतलब कि अपन श्वेत क्रांति के नाम से भी जानते हैं, और इसके जो जनक माने जाते हैं वो कौन दोस्तों? वर्गीस कुरियन, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में भेड़ ऊन शिक्षण संस्थान कहाँ पे है दोस्तों? तो राजस्थान में जो भेड़ ऊन शिक्षण संस्थान है वो कहाँ पे है? तो यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? भेड़ की जो ऊन शिक्षण संस्थान है दोस्तों वो जयपुर के अंतर्गत है, ठीक है। <clears throat> भेड़ की जो ऊन शिक्षण संस्थान है वो दोस्तों कहाँ पे? जयपुर के अंतर्गत है। इसके अलावा दोस्तों मतलब कि केंद्रीय ऊन विश्लेषण प्रयोगशाला की बात करें दोस्तों वो कहाँ पे हो जाएगी? केंद्रीय ऊन विश्लेषण प्रयोगशाला की बात करें दोस्तों वो बीकानेर के अंतर्गत हो जाएगी। लेकिन ऊन शिक्षण संस्थान की बात करें तो ये कहाँ पे? जयपुर के अंतर्गत है, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों मतलब कि केंद्रीय भेड़ ऊन अनुसंधान की बात करें, केंद्रीय भेड़ ऊन अनुसंधान की बात करें तो वो कहाँ पे है? टोंक के अंतर्गत है, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों मतलब कि केंद्रीय ऊन विकास बोर्ड की बात करें तो वो जोधपुर के अंतर्गत है। केंद्रीय ऊन विकास बोर्ड कहाँ पे? जोधपुर के अंतर्गत है। बाकी जो ऊन शिक्षण संस्थान कहाँ पे दोस्तों? भेड़ ऊन शिक्षण संस्थान वो जयपुर में है। बाकी मतलब कि बीकानेर में क्या चीज़ है? तो बीकानेर में दोस्तों इसका क्या हो जाएगा? बीकानेर में इसका है दोस्तों मतलब कि केंद्रीय ऊन विश्लेषण प्रयोगशाला है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, तो ये थी दोस्तों छोटी सी वीडियो। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thanks for watching, see you again.